आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question says जो प्रोसेस होता है सेपरेशन का of components of muddy water, उसके लिए हमारे पास कौन सा सेपरेशन टेक्निक आपकी यूज होगी, ये आपसे पूछा गया, राइट। सो देखो, आपको समझना होगा कि होता क्या है कि मडी वाटर की अगर हम बात कर रहे हैं, सो इट मीन्स आपने क्या किया हुआ है, आपने मड को वाटर में डाला हुआ है, राइट। एंड आपको इतना पता होता है कि जो हमारी मड होती है ये आपकी क्या होती है, हेवियर होती है, राइट। ये आपकी क्या होती है, हेवियर होती है then your water, right. So it is heavy, right. इसकी, अ, ये हैवी होती है। सो उसकी वजह से क्या होता है कि आपका जो मड और वाटर का जो हमारे पास सॉल्यूशन होता है वो आप, मतलब मिक्सचर होता है, वो आपका क्या होता है, इनसॉल्युबल होता है। मतलब आप ये कह सकते हो कि मड जो होती है वो वाटर में वो आपकी क्या होती है, इनसॉल्युबल होती है, क्योंकि वो हैवियर देन होती है वाटर से, तो वो सेटल डाउन कर जाती है जिस भी बीकर में ये प्रेजेंट होते हैं, राइट। सो अगर मुझे इनको सेपरेट करना है तो इसके लिए आप प्रोसेस यूज कर सकते हो डिकेंटेशन का, राइट। सो डिकेंटेशन प्रोसेस में हम क्या करते हैं बेसिकली, अगर मैं आपको एक्सपेरिमेंटली समझाती हूँ तो सपोज कर लो ये आपके पास क्या है, एम्प्टी बीकर है, राइट। और एक आपने बीकर ले लिया, उसको आपको टिल्टेड पोजीशन में रखना है जिसमें आपके पास क्या होगा, आपका डिजायर्ड मिक्सचर होगा, राइट। सो क्योंकि आपको पता है कि वाटर जो है वो आपका लाइट है मड से, सो वाटर बीइंग लाइटर, अगर आप उसको टिल्ट करोगे सो वाटर तो आपका क्या होगा, इस एम्प्टी बीकर में शिफ्ट हो जाएगा एंड आपके इस बीकर में आपके पास क्या है, you will, you will be left with your mud, right. Mud आपकी क्या होगी, इसमें रह जाएगी, राइट। सो इस तरीके से आप सेपरेट कर पाओगे और इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिकेंटेशन कहते हैं, राइट। सो डिकेंटेशन के प्रोसेस से आप, अ, मडी वाटर को, मडी वाटर के कंपोनेंट्स को बेसिकली सेपरेट कर सकते हो। सो ऑप्शन वन आपका करेक्ट होगा, फाइन। देखो सब्लिमेशन आप नहीं यूज कर सकते बिकॉज सब्लिमेशन में एक कंपोनेंट की टेंडेंसी होनी चाहिए कि वो बेसिकली आपका क्या है, वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, राइट। सो सब्लिमेशन से नहीं हो पाएगा, फाइन, क्योंकि सब्लिमेशन में वैसे भी आपका क्या होता है कि सॉलिड सब्सटेंस को डायरेक्टली वेपर में कन्वर्ट करते हैं। सो यहाँ पर आपका लॉजिक ये लगेगा नहीं, राइट। और मैग्नेटिक सेपरेशन में एटलीस्ट एक कंपोनेंट में क्या होना चाहिए, आपका ऐसा होना चाहिए कि जिसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होनी चाहिए कि मैग्नेट की हेल्प से आप उसको सेपरेट कर पाओ। आपको पता है कि वाटर और मड दोनों ही नॉन मैग्नेटिक है, सो ये भी नहीं हो सकता। So decantation is the correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।